नमस्कार, स्वागत है आप सभी का और मैं हूं आपके साथ प्रियंका। बॉलीवुड के सुपरहिट एक्टर Aamir Khan mister perfectionist के नाम से भी जाने जाते हैं। चौदह मार्च उन्नीस सौ पैंसठ को मुंबई में जन्मे आमिर खान ने अपनी फिल्मी करियर में हर तरह के किरदार निभाए हैं। आमिर के पिता ताहिर हुसैन एक फिल्म निर्माता थे, जबकि उनके चाचा नसीर हुसैन एक फिल्म निर्माता होने के साथ-साथ एक निर्देशक भी थे। आमिर एक फिल्मी परिवार से ताल्लुक रखते हैं और इसलिए उनकी रुचि हमेशा से ही फिल्मों में रही है। आमिर ने अपनी जिंदगी के पैंतीस साल हिंदी सिनेमा के नाम कर दिए हैं। पिछले तीन दशक से आमिर लोगों को अपना दीवाना बनाते आए हैं। आमिर को भारत सरकार ने साल दो हज़ार तीन में पद्मश्री और साल दो हज़ार दस में पद्म भूषण से भी नवाजा था। आमिर ने हमेशा से ही अपने किरदार के साथ न्याय किए हैं और हर किरदार में खुद को बखूबी ढाला है। आज हम आपको आमिर की फिल्मों के पांच ऐसे किरदारों से रूबरू करवाएंगे जिनकी वजह से आमिर आज बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट बन गए हैं। अंदाज अपना अपना। साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई आमिर खान की फिल्म अंदाज अपना अपना आज भी दर्शकों के लिए एंटरटेन फिल्मों में से एक है। हालांकि फिल्म ने शुरुआती दौर में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खासा कमाल नहीं दिखाया था, लेकिन बाद में फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया था। इस रोमांटिक कॉमेडी फिल्म में भोपाल के लड़के अमर का रोल निभाकर आमिर खान ने लोगों को खूब हंसाया था। फिल्म में आमिर और सलमान खान की जोड़ी को लोगों ने बेहद पसंद किया। साल दो हज़ार सात में आए फिल्म taare zameen par के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर भी खुद आमिर खान ही थे। फिल्म में आमिर ने राम शंकर निकुंभ का किरदार निभाया था। फिल्म में जिस तरह से आमिर ने डायलेक्सिया से जूझ रहे बच्चों के टीचर का रोल निभाया था, वो लोगों के दिलों में बस गया था। आमिर ने इस फिल्म के बाद से लोगों के सोचने का तरीका भी बदल दिया था। जहां एक तरफ लोगों को इस बीमारी के बारे में नहीं पता था, वहीं दूसरी तरफ आमिर ने इस फिल्म से लोगों को जागरूक कर दिया था। बॉलीवुड एक्टर अभिषेक बच्चन ने भी कहा था कि उन्हें बचपन से ही इससे समस्या थी, लेकिन आमिर की फिल्म ने लोगों का नजरिया ही बदल दिया था। इस फिल्म में आमिर के किरदार को कोई भी नहीं भूल सकता। साल दो हज़ार आठ में आए मिस्ट्री ड्रामा फिल्म गजनी में आमिर ने अनोखा कमाल कर दिखाया था। फिल्म में आमिर का किरदार जबरदस्त तरीके से देश भर में छाया। फिल्म में आमिर ने बिजनेसमैन संजय सिंघानिया का किरदार निभाया था, जिसकी एक हादसे के बाद शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस हो जाती है और हर पंद्रह मिनट बाद वो सब कुछ भूल जाता है। फिल्म में आमिर ने जिस तरह से अपने किरदार को निभाया था, वो आज तक काबिलियत तारीफ है।
ये कहना जरा भी गलत नहीं है कि आमिर अपने हर किरदार में पूरी तरह ढल जाते हैं। ठीक ऐसा ही उन्होंने फिल्म दंगल में भी किया। साल दो हज़ार सोलह में आए फिल्म दंगल में आमिर ने महावीर सिंह फोगट का किरदार निभाया। जहां एक तरफ बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सुपरहिट साबित हुई, वहीं दूसरी तरफ आमिर के किरदार को भी हर जगह तारीफ मिली। आपको बता दें कि इस फिल्म के लिए आमिर खान ने मोटा दिखने के लिए बॉडी सूट पहनने के बजाय असल जिंदगी में अपना वजन सत्तानवे किलो तक बढ़ाया था, जिसके बाद उन्होंने छह महीने में ही वजन घटाया और महावीर के जवानी के दिनों का रोल निभाया। फिल्म में आमिर ने कितनी मेहनत की थी, ये उनका किरदार देखकर ही सबको पता चल गया था। साल दो हज़ार चौदह में आए फिल्म पीके से आमिर ने यह साबित कर दिया कि स्टारडम पाना आसान बात नहीं है। इस फिल्म में आमिर की एक्टिंग की खूब तारीफ हुई। पीके के रोल से न्याय करने के लिए आमिर ने भोजपुरी भी सीखी थी।